Welcome back everyone. ये प्रैक्टिस सेट नंबर दस है। ये test series UPSC civil services prelims चौबीस के लिए चल रही है। अभी तक नौ टेस्ट कंप्लीट हो गए थे अपने। तो नेक्स्ट टेस्ट है टेस्ट नंबर दस। चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लेलिस्ट इसकी बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर दस नंबर या जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, भारत में संरक्षित क्षेत्रों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। तीन कथन है, बताना कि इनमें से कितने सही हैं, कितने। पहला है यहाँ पर, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में राज्य सरकार द्वारा राष्ट्रीय उद्यानों की घोषणा का प्रावधान किया गया है। वन्यजीव अभ्यारण्यों को राष्ट्रीय उद्यानों की तुलना में अधिक संरक्षण प्राप्त है। बायोस्फीयर रिजर्व स्थानीय सामुदायिक प्रयासों के साथ वैज्ञानिक आधार पर सतत विकास को बढ़ावा देने वाले स्थल हैं। कितने सही हैं इसमें? देखिए, राष्ट्रीय उद्यानों को अधिक संरक्षण प्राप्त है वन्य जीव अभ्यारण्यों की तुलना में, ठीक है। जैसे कि पशुधन चराई, ये चीज़ें राष्ट्रीय उद्यानों में निषिद्ध होती हैं, लेकिन वन्य जीव अभ्यारण्यों में इनको कर सकते हैं। तो ज़्यादा संरक्षण किसको है? राष्ट्रीय उद्यानों को। बायोस्फीयर रिजर्व स्थानीय समुदाय प्रयासों के साथ वैज्ञानिक आधार पर सतत विकास को बढ़ावा देने वाले स्थल हैं। ये ठीक है तीसरा वाला स्टेटमेंट। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी नहीं, बल्कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 राज्य सरकार द्वारा राष्ट्रीय उद्यानों की घोषणा का प्रावधान करता है। तो पहला इनकरेक्ट हो गया, दूसरा वाला भी इनकरेक्ट हो गया, तो तीसरा वाला करेक्ट है। तो केवल कितने सही हैं? केवल एक ही सही है यहाँ पर। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक। देखिए, जो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है 1972, वन्य जीव अभ्यारण्यों की घोषणा के अलावा राज्य सरकार द्वारा राष्ट्रीय उद्यानों की घोषणा का भी प्रावधान करता है। केंद्र सरकार कुछ शर्तों के तहत वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान भी घोषित कर सकती हैं, ठीक है। वैसे तो राज्य सरकारें करती हैं, लेकिन केंद्र सरकार भी कर सकती है। और ये प्रावधान पर्यावरण संरक्षण अधिनियम में नहीं बल्कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में, इसलिए पहला वाला गलत है। दूसरा वाला भी गलत है, क्योंकि राष्ट्रीय उद्यानों को वन्य जीव अभ्यारण्यों की तुलना में अधिक सुरक्षा प्राप्त होती है। कुछ गतिविधियां जो इसमें निषिद्ध होती हैं, ठीक है, जैसे कि पशुधन चराई और राष्ट्र पशुधन चराई जो है वो राष्ट्रीय उद्यानों में निषिद्ध होती है, लेकिन इसमें होती है। बायोस्फीयर रिजर्व स्थानीय समुदाय प्रयासों के साथ वैज्ञानिक आधार पर सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए यूनेस्को के man and the biosphere reserve कार्यक्रम के तहत मान्यता प्राप्त, तीसरा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। जैव विविधता हॉट स्पॉट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। तीन कथन है यहाँ पर, कितने सही होंगे? जैव विविधता हॉट स्पॉट की अवधारणा नॉर्मन मेयर्स के द्वारा प्रस्तुत की गई थी।
और हॉट स्पॉट के रूप में अर्हता प्राप्त करने के लिए किसी क्षेत्र के मूल आवास स्थल के कम से कम 50 प्रतिशत का नुकसान होना शामिल है। विश्व की 50 प्रतिशत से अधिक पौधों की प्रजातियाँ 35 जैव विविधता हॉटस्पॉट स्थलों की स्थानिक प्रजातियाँ हैं। देखिए, अगर किसी क्षेत्र को हॉटस्पॉट का दर्जा देना है तो उसके मूल आवास का 90 प्रतिशत, सॉरी, उसके मूल आवास का 70 प्रतिशत तक जो है नुकसान हो जाना चाहिए। यहाँ 50 प्रतिशत लिखा है तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। बाकी जैव विविधता हॉटस्पॉट की अवधारणा नॉर्मन मेयर्स के द्वारा दी गई, पहला वाला सही है और तीसरा वाला भी ठीक है। तो कितने सही हो गए? केवल दो यहाँ पर सही है, पहला वाला गलत है, दो सही हो गए। यहाँ सत्तर प्रतिशत होता तो ये भी सही हो जाता। देखिए, जैव विविधता हॉटस्पॉट की अवधारणा वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में, अठासी में नॉर्मन मेयर्स के द्वारा प्रस्तुत की गई। हॉटस्पॉट के रूप में अर्हता प्राप्त करने के लिए किसी क्षेत्र को दो मानदंडों को पूरा करना होता है। पहला मानदंड है स्थानीय प्रजातियां। इसमें स्थानिक रूप से संवहनीय पौधों की कम से कम 1500 प्रजातियां शामिल होनी चाहिए। और दूसरा मानदंड है जो खतरे का स्तर, मतलब इस क्षेत्र के मूल आवास स्थल के कम से कम 70 प्रतिशत का नुकसान हो गया हो। तो दूसरा वाला सही नहीं है, वहाँ पचास प्रतिशत लिखा था, तभी वो हॉटस्पॉट में आएगा। देखिए, प्रत्येक जैव विविधता हॉटस्पॉट के तहत तेजी से सिकुड़ते पारिस्थितिक तंत्र में जीवित रहने के लिए पेड़ पौधों और जीव जंतुओं के बीच संघर्ष देखा जाता है। और विश्व की 50 प्रतिशत से अधिक पौधों की प्रजातियां और सभी स्थलीय कशेरुक प्रजातियों में से 42 प्रतिशत प्रजातियां 35 जैव विविधता वाले उष्ण स्थानों की प्रजातियां हैं। तो तीसरा वाला सही है। ठीक है, जैव, ये जैव लिखा है। तीसरा प्रश्न है, भारत में टाइगर रिजर्व के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। भारत में बाघ अभ्यारण्य या टाइगर रिजर्व वर्ष 1973 में स्थापित किए गए थे तथा यह प्रोजेक्ट टाइगर के तहत शासित हैं। वर्तमान में भारत में कुल बावन बाघ अभ्यारण्य या टाइगर रिजर्व हैं। कौन सा इनकरेक्ट है इसमें? पहला वाला तो सही है, प्रोजेक्ट टाइगर 1973। वर्तमान में है पचपन, अभी तक तो चौवन थे, अभी हाल ही में पचपनवा भी ऐड कर दिया गया है, तो दूसरा वाला गलत है। देखिए, भारत में बाघ अभ्यारण्य वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में स्थापित किए गए थे और ये प्रोजेक्ट टाइगर के तहत शासित होते हैं, जो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण द्वारा प्रशासित है ये। तो पहला करेक्ट हो गया। भारत में कुल पचपन टाइगर रिजर्व में कितने? पचपन। भारत का नवीनतम अधिसूचित पचपनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है? राजस्थान का धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व। तो दूसरा वाला गलत है, वही आंसर है।
क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करेंगे क्या क्या है ये। ये है टाइगर रिजर्व और जिस राज्य में उनका अवस्थिति होगी वो कितने सुमेलित हैं इनमें से। पक्के टाइगर रिजर्व असम में, Nameri tiger reserve Manipur, Pilibhit tiger reserve Gujarat. देखिए पक्के टाइगर रिजर्व असम में नहीं है, अरुणाचल प्रदेश में गलत है। नामेरी टाइगर रिजर्व असम में है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश। तो कोई भी सही नहीं है इनमें से, तो डी है इसका आंसर, इनमें से कोई नहीं। तो पक्के टाइगर रिजर्व जिसे पखुई टाइगर रिजर्व के नाम से भी जाना जाता है, पूर्वोत्तर भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य के पूर्वी कामेंग जिले में स्थित एक टाइगर रिजर्व है। यह अरुणाचल प्रदेश राज्य में नामदफा टाइगर रिजर्व, नामदफा रिजर्व के पश्चिमी भाग में स्थित है। यह उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु क्षेत्र में अवस्थित है। तो पहला इनकरेक्ट है। दूसरा भी इनकरेक्ट है क्योंकि नामेरी टाइगर रिजर्व असम के सोनितपुर जिले के उत्तरी भाग में स्थित है। यह जैव विविधता में समृद्ध होने के साथ सफ़ेद पंखों वाली बत्तख के लिए प्रसिद्ध है और यह जो रिजर्व है वो ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट पर महत्वपूर्ण संरक्षण क्षेत्रों में से एक है। दो हो गए। अब तीसरा है पीलीभीत टाइगर रिजर्व, उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले में स्थित है, जो ऊपरी गंगा के मैदानी जैव भौगोलिक प्रांत के तराई क्षेत्र का हिस्सा है। गोमती नदी जो है वो इस टाइगर रिजर्व से निकलती है, ठीक है। शारदा, चूका और माला खन्नौट जैसी कई अन्य नदियों का जल ग्रहण क्षेत्र भी है ये। तो तीसरा भी इनकरेक्ट है। पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित प्रजातियों पर विचार करेंगे। गंगा नदी डॉल्फिन, सिंधु नदी का भूलन, अमेजन नदी का बोटो। उपरोक्त में से कितनी ताजे जल की डॉल्फिन हैं? केवल एक, केवल दो, सभी तीन, इनमें से कोई नहीं। गंगा नदी डॉल्फिन तो है ताजे जल की डॉल्फिन, एक सही हो गया। सिंधु नदी का भूलन ये भी है, अमेजन नदी का बोटो, ये इसी की प्रजातियां हैं, ठीक है। तो सभी सही हो गए, सी है इसका आंसर। देखिए पर्यावरण और वन मंत्रालय ने गंगा नदी डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में घोषित किया है। यह जो डॉल्फिन है वो भारत, नेपाल, बांग्लादेश की गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना और कर्णफुली सांगू नदी प्रणालियों में मिलती है। अनुमान है कि इसकी कुल आबादी का लगभग 2000 है और ये वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में सूचीबद्ध है। गंगा नदी डॉल्फिन विश्व में पाई जाने वाली ताजे पानी या ताजे जल की चार डॉल्फिनों में से एक है। तो अन्य तीन कौन कौन सी हो गई? चीन की यांगत्सी नदी की बाईजी, सिंधु नदी का भूलन और अमेजन नदी का बोटो। तो सी सही हो गया तीनों के तीनों। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करेंगे। यह है राष्ट्रीय उद्यान और यह है उन राज्यों में जिनकी वो अवस्थिति होगी और कितने युग्म सही सुमेलित हैं इनमें से। हेमिस राष्ट्रीय उद्यान सिक्किम लिखा, बेतला राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ लिखा, डचीगम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर लिखा है। दाचीगम या डाचीगम कुछ भी लिखा आ सकता है।
दाचीगाम जम्मू कश्मीर में ठीक है। बेतला राष्ट्रीय उद्यान है झारखंड में। हेमिस तो सभी को पता होगा, स्नो लेपर्ड की वैश्विक राजधानी है लद्दाख में। तो केवल एक ही सही है यहाँ पर, तो केवल एक। देखिए हेमिस राष्ट्रीय उद्यान जो है भारत के लद्दाख में काफ़ी ऊंचाई पर स्थित है। यह वैश्विक स्तर पर हिम तेंदुओं यानी स्नो लेपर्ड के लिए प्रसिद्ध है। ऐसा माना जाता है कि विश्व के किसी भी संरक्षित क्षेत्र की तुलना में यहाँ इनका घनत्व सबसे अधिक है। इनका किनका? स्नो लेपर्ड का। यह भारत का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है जो हिमालय के उत्तर में है और यह भारत में सबसे बड़ा अधिसूचित संरक्षित क्षेत्र है। ठीक है, तो पहला इनकरेक्ट है। बेतला राष्ट्रीय उद्यान झारखंड के लातेहार एवं पलामू जिले में छोटा नागपुर पठार पर स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। इस उद्यान में विभिन्न प्रकार के वन्य जीव मौजूद हैं, तो दूसरा वाला भी गलत। तीसरा वाला सही है क्योंकि डाचीगाम जम्मू कश्मीर में है। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर जिले में श्रीनगर शहर से 22 किलोमीटर दूर डल झील के पूर्वी किनारे पर स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। इस उद्यान का नाम का जो शाब्दिक अर्थ है वो है दस गांव, जो उन दस गांवों की याद में है जिनको इसके निर्माण के लिए स्थानांतरित किया गया था। तो तीसरा जो है सही सम्मिलित है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आइए निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला कथन है, पूर्ण सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच से गुजरते समय सूर्य को पूरी तरह से ढक लेता है। हाइब्रिड सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा की छाया के सापेक्ष पृथ्वी पर कुछ स्थानों से पूर्ण सूर्य ग्रहण दृश्य होता है, जबकि अन्य स्थानों से यह वलयाकार प्रतीत होता है। कौन सा सही है इसमें? सोलर इक्लिप्स, ये सब पता होना चाहिए आपको। चंद्र ग्रहण कब होता है, सूर्य ग्रहण कब होता है, ठीक है। किसी में बीच में चंद्रमा आ जाता है, किसी में पृथ्वी आ जाती है, तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं। फिलहाल सी है इसका आंसर। देखिए पूर्ण सूर्य ग्रहण तब होता है जब पृथ्वी जो है सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, एक सीधी रेखा में होते हैं। इसके कारण पृथ्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा छा जाता है, ठीक है। यानी पृथ्वी और सूर्य के बीच में चंद्रमा आ गया तो जो सूरज का प्रकाश है वो पृथ्वी तक पहुंच ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो पहला वाला जो है सही हो गया। हाइब्रिड सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा की छाया के सापेक्ष पृथ्वी पर कुछ स्थानों से पूर्ण सूर्य ग्रहण दृश्य होता है, जबकि अन्य स्थानों से वलयाकार प्रतीत होता है। तो दूसरा वाला भी करेक्ट हो गया।
क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। विश्व के सर्वाधिक महत्वपूर्ण मत्स्य क्षेत्र उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ पर मत्स्य क्षेत्र, वहाँ पर मत्स्य मैदान मतलब समुद्र में एक ऐसा क्षेत्र जहाँ पर मछलियाँ के पाए जाने की संभावना सबसे अधिक है। गर्म और ठंडी वायु धाराएँ जहाँ मिलती हों, गर्म और ठंडी महासागरीय धाराएँ जहाँ मिलती हों, महाद्वीपीय सेल्फ लहरदार है और नदी बड़ी मात्रा में ताज़े पानी को समुद्र में बहाकर लाती है। मत्स्य मैदान या मत्स्य क्षेत्र उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ पर गर्म और ठंडी महासागरीय धाराएँ मिलती हैं। ठीक है, वायु धाराएँ तो मछली उड़ती थोड़ी है। ए है, सी है इसका आंसर। ठीक है, गर्म और ठंडी महासागरीय धाराएँ जहाँ मिलेंगी वहीं पर विश्व के सर्वाधिक महत्वपूर्ण मत्स्य क्षेत्र या मैदान होंगे, क्योंकि ये प्लवक के लिए सबसे अच्छा जो है टेम्परेचर होता है जहाँ पर गर्म और ठंडी महासागरीय धाराएँ मिलती हैं। तो गर्म और ठंडी धाराओं का जहाँ मिलन होता है वो क्षेत्र प्लवक यानी प्लैंकटन के विकास में सहायता करता है और इससे कई मत्स्य बैंकों का विकास हुआ है महासागरों में, क्योंकि प्लवक जो होते हैं ना, प्लैंकटन, ये मछलियों का सबसे अच्छा भोजन होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कारकों पर विचार करेंगे। चार कारक यहाँ पर, पृथ्वी का घूमना, पृथ्वी का परिक्रमण, समुद्र के पानी का घनत्व, हवा का दबाव और हवा। उपरोक्त में से कौन से कारक महासागरीय धाराओं को प्रभावित करते हैं? पृथ्वी का घूमना मतलब पृथ्वी का घूर्णन, एक तो पृथ्वी की खुद की गति, ठीक है, एक है पृथ्वी की खुद की गति और एक है पृथ्वी का परिक्रमण, घूमते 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 सूर्य की परिक्रमा भी कर रही है ना। तो इनमें से कौन से वो कारक हैं जो महासागरीय धाराओं को प्रभावित करते हैं? महासागरीय धाराओं को प्रभावित करता है पृथ्वी का घूर्णन, जो पृथ्वी की खुद की गति है। पृथ्वी जो सूर्य के चारों ओर घूम रही है वो प्रभावित नहीं करता महासागरीय धाराओं को। समुद्र के पानी का घनत्व करता है, हवा का दबाव करता है और हवा। तो पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, वन टू थ्री किसमें है? कोई भी ऐसा ऑप्शन है नहीं इसमें जो चारों सही हो जाएं, क्योंकि चौथा गलत है। देखिए, महासागरीय धाराओं को प्रभावित करने वाला कारक है समुद्र के पानी का घनत्व। महासागरों में तापमान और लवणता के कारण भिन्न घनत्व महासागरों में ऊर्ध्वाधर धाराओं के कारण होता है। हवा का दबाव और हवा, हिंद महासागर में समुद्री धाराओं के मौसमी उलटफेर के लिए मानसूनी हवाएं जिम्मेदार हैं। वायुमंडलीय दबाव और पृथक्करण के आगे के प्रभाव से हवा के आंदोलनों में भिन्नता होती है, अतः समुद्री धाराओं को प्रभावित करती है। तो समुद्र के पानी का घनत्व हो गया, हवा का दबाव और हवा हो गई, पृथ्वी का घूर्णन भी हो गया, मतलब पृथ्वी की गति।
कोरियोलिस प्रभाव पृथ्वी के घूर्णन का एक परिणाम है। कोरियोलिस बल पानी को उत्तरी गोलार्ध में दाईं ओर और दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर छोड़ देता है। ठीक है, पृथ्वी का परिक्रमण नहीं है, पृथ्वी की परिक्रमा समुद्री धाराओं को प्रभावित नहीं करती। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर। धाराओं को प्रभावित करने वाले अगर प्राथमिक और द्वितीयक कारक पूछ ले तो प्राथमिक कारक कौन से? सौर ऊर्जा द्वारा हीटिंग, हवा, गुरुत्वाकर्षण और कोरियोलिस बल। धाराओं को प्रभावित करने वाला जो दूसरा बल है, द्वितीयक बल है, वो है तापमान अंतराल और लवणता अंतर। इनको भी याद रखिए। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। चार कथन है यहाँ पर और उपरोक्त में से कौन से सही है बताना होगा। महासागरीय धाराएं समुद्र की सतह पर धीमी गति वाली जलराशि हैं। क्यों तेज नहीं चल सकती क्या? महासागरीय धाराएं पृथ्वी के ताप संतुलन को बनाए रखने में सहायता करती हैं। महासागरीय धाराएं मुख्य रूप से प्रचलित पवनों द्वारा प्रभावित होती हैं। महासागरीय धाराएं महासागर के विन्यास से प्रभावित होती हैं। वन टू थ्री फोर वाला भी ऑप्शन है, मतलब ये चारों भी सही हो सकते हैं, लेकिन चारों हैं सही नहीं है, ये चारों सही नहीं हैं। देखिए, महासागरीय धाराएं पृथ्वी के ताप संतुलन को बनाए रखने में सहायता करती हैं, बी सही है। महासागरीय धाराएं मुख्य रूप से प्रचलित पवनों द्वारा प्रभावित होती हैं, ये भी ठीक है। महासागरीय धाराएं महासागर के विन्यास से प्रभावित होती हैं, ये भी ठीक है। महासागरीय धाराएं समुद्र की सतह पर धीमी और तेज दोनों हो सकती हैं। यहाँ लिखा है धीमी गति वाली जलराशियाँ हैं, इसलिए गलत है। अब जहाँ जहाँ एक है उसको हटा दीजिए, एक से ही पूरा आंसर मिल जाएगा। दो तीन चार बी। तो समुद्री धाराएं न केवल धीमी बल्कि तेज भी हो सकती हैं, तो पहला वाला इनकरेक्ट हो गया और दूसरा, तीसरा और चौथा हो गए सही, तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न थे दस, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। धन्यवाद।